हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कक्षा 10 विषय गणित का एक वायरल पेपर। और दोस्तों ये जो पेपर है ये आपका जो 21 फरवरी का जो पेपर आएगा उसी पेपर के पैटर्न पर आधारित है। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए और इस पूरे पेपर को हल कीजिए, क्योंकि आपके जो 21 फरवरी के अंदर जो पेपर आएगा, जो UP Board के अंदर जो 21 फरवरी को जो मैथ का पेपर है वो पूरा का पूरा पेपर इसी मॉडल पेपर पर आधारित है। तो रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट और करते हैं इस पेपर को हल। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप ऊपर देख लीजिए कि सत्तर दो हज़ार बाईस तेईस के लिए प्रति दस प्रश्न पत्र कक्षा 10 विषय गणित। अब उसके बाद आता है कि दोस्तों इसके अंदर समय क्या रहेगा। तो दोस्तों इस पेपर के लिए समय हमारा 3 घंटे 15 मिनट, यानी सवा तीन घंटे आपको इस पेपर को करने के मिलेंगे। और पूर्णांक है 70, यानी 70 नंबर का ये पेपर है। इसके बाद आता है दोस्तों इसके अंदर कुछ दिशा निर्देश, जिसमें पहला है कि प्रारंभ के 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। आपको दोस्तों 3 घंटे 15 मिनट का समय मिलेगा, जिसमें जो शुरू के जो 15 मिनट है वो आपको पेपर पढ़ने के लिए दिए जाएंगे। उसके बाद आता है कुछ दिशा निर्देश जो आपको पढ़ने बहुत अनिवार्य होते हैं। पहला है कि सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। इस प्रश्न पत्र के 2 खंड है। उसके बाद आता है 3 नंबर कि खंड ए में 20 अंक के 20 प्रश्न बहुविकल्पीय यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जिनके उत्तर ओ एम आर सीट पर देने हैं। यानी दोस्तों आपका जो पेपर है वो 2 खंड में बंटा हुआ है, खंड ए और खंड ब। खंड ए के अंदर आपके सभी के सभी प्रश्न बहुविकल्पीय है और खंड ए के अंदर टोटल 20 प्रश्न है। उसके बाद 4 नंबर है कि ओ एम आर पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटे नहीं तथा इरेजर या वाइटनर आदि का प्रयोग न करें। इसके बाद 5 नंबर दिशा निर्देश है कि दूसरा खंड यानी खंड ब में 50 अंक के वर्णनात्मक प्रश्न है, यानी खंड ब आपका 50 अंक का, जिसके अंदर बड़े वाले प्रश्न है। इसके बाद आता है 6 नंबर कि इस खंड में कुल 5 प्रश्न है, यानी खंड ब है उसके अंदर टोटल 5 प्रश्न है। इसके बाद आता है 7 नंबर कि प्रत्येक प्रश्न के प्रारंभ में स्पष्ट लिख, लिख दिया गया है कि उसके कितने खंड करने हैं। उसके बाद आता है कि 8 नंबर जो दिशा निर्देश है वो है कि प्रश्नों के अंक उनके सम्मुख यानी उनके सामने अंकित है। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा खंड ए। तो चलिए दोस्तों अब करते हैं इस खंड ए को, और खंड ए के अंदर हमारा टोटल 20 प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है और सभी ओ एम आर सीट के अंदर भरने यानी ऑब्जेक्टिव यानी बहुविकल्पीय प्रश्न है। तो दोस्तों हमारा पहला प्रश्न आता है कि एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सदैव होता है। तो दोस्तों हमारे पास एक परिमेय संख्या है और परिमेय संख्या कौन सी होती है जिसे अंश बट्टा हर या पी बट्टा क्यू के रूप में लिख सकते हैं। तो दोस्तों एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार कैसा होता है, अशांत होता है या शांत होता है या फिर उपयुक्त दोनों होते हैं या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हम जानते हैं कि परिमेय संख्या को पी बट्टा क्यू यानी अंश बट्टा हर के रूप में लिख सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार एक शांत आवर्ती का होता है। तो यहाँ पर हमारा जो दो नंबर ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा पहला प्रश्न कि परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सदैव शांत होता है। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारा प्रश्न नंबर दो। दो नंबर प्रश्न क्या कहता है कि एक शून्यतर, शून्यतर का मतलब होता है कि शून्य के अलावा यानी शून्य नहीं है, परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल सदैव होता है। तो, तो दोस्तों दो नंबर प्रश्न के अंदर पूछा गया है कि एक शून्यतर यानी शून्य के अलावा परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल होता है। तो दोस्तों एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या जब दोनों संख्याओं का गुणा करवाया जाता है तो कैसी संख्या प्राप्त होती है? पहला ऑप्शन है सदैव अपरिमेय संख्या, सदैव परिमेय संख्या, परिमेय या अपरिमेय संख्या और एक एक या फिर एक प्राप्त होता है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर एक। एक नंबर ऑप्शन है कि सदैव अपरिमेय संख्या। तो दोस्तों जब हम एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणा करवाते हैं तब हमारी सदैव एक अपरिमेय संख्या ही प्राप्त होगी। तो दोस्तों ये हमारा सवाल नंबर दो। तो दोस्तों तीन नंबर प्रश्न से जो आगे की जो प्रश्न है ये सभी प्रश्न इन्हें हमें हल करना होगा क्योंकि इनके अंदर संख्यात्मक मान निकलेंगे। तो दोस्तों तीन नंबर से आगे के जो प्रश्न है वो आपको मैं इस प्रकार सीधा स्क्रीन के ऊपर आपको नहीं करवा सकता। तो तीन नंबर से आगे के जो प्रश्न है उन्हें मैंने कॉपी पर लिख रखा है और मैं आपको इन्हें कॉपी में ही हल करवाऊंगा। तो चलिए करते हैं तीन नंबर से आगे के प्रश्नों को हल।
तो अब आता है दोस्तों हमारा सवाल नंबर तीन। और दोस्तों तीन नंबर सवाल है कि रेखाओं x बराबर जीरो और दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर बारह का प्रतिच्छेद बिंदु है। तो दोस्तों हमारे पास एक रेखा है x बराबर जीरो और एक रेखा है दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर बारह। इन दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु हमें ज्ञात करना है। प्रतिच्छेद बिंदु का मतलब है दोस्तों हमें x या y का यहाँ पर मान ज्ञात करना है और ये जो मान होगा वहीं पर ही हमारा बिंदु प्रतिच्छेद करेगा। तो दोस्तों हमें सबसे पहले तो दिया गया x का मान जीरो, यानी सबसे पहले तो x का मान जीरो आएगा। तो हमें यहाँ पर देखते हैं कि जो तीन नंबर ऑप्शन है और दो नंबर ऑप्शन है, इन दोनों के अंदर सबसे पहले x का मान जीरो है। तो यहाँ पर ये दोनों तो हमारे कट हो गए, ये दोनों तो पहले से कट हो गए। अब हमारा आंसर या तो ये होगा या ये होगा। अब देखते हैं कि इनमें से कौन सा होगा। उसके बाद हमें ये समीकरण दी गई है। तो दोस्तों ये समीकरण हमने लिख दी और इस समीकरण के अंदर हमने x बराबर जीरो पुट कर दिया क्योंकि हमें यहाँ पर x बराबर जीरो दिया गया। तो जब हम x बराबर जीरो करेंगे तो ये तो हो गया हमारा दो इंटू जीरो प्लस तीन वाई बराबर बारह। तो यहाँ से ये तो जीरो हो गया, तो ये हो गया तीन वाई बराबर बारह। तो यहाँ से बारह बराबर आ जाएगा हमारा, सॉरी वाई बराबर आ जाएगा हमारा बारह बट्टा तीन, क्योंकि ये तीन गुणा में है, इस तरफ भाग में भेज देंगे। तो ये आ गया दोस्तों हमारे पास y बराबर चार और x बराबर हमारा जीरो। तो इस प्रकार बिंदु हो गया हमारे पास जीरो व चार। तो यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन एकदम सही हो गया। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर चार। और चार नंबर सवाल है कि वह सबसे बड़ी संख्या जिससे हमारे पास कोई संख्या है जिससे सत्तर और एक सौ पच्चीस को विभाजित करने पर, यानी सत्तर और एक सौ पच्चीस के अंदर उस संख्या का भाग देने पर शेषफल क्रम से पाँच और आठ प्राप्त होता है। तो दोस्तों हम सबसे पहले तो ये समझते हैं कि सत्तर और एक सौ पच्चीस को विभाजित करने वाली सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करनी है, तो उसके लिए हमें एच एफ ज्ञात करना पड़ेगा या फिर एच एम। तो दोस्तों हम जानते हैं कि एच एफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी सत्तर और एक सौ पच्चीस के अंदर सबसे बड़ा कॉमन। तो इसके लिए हमें सत्तर और एक सौ पच्चीस का एच एफ ज्ञात करना होगा। और हमें यहाँ अंत अंत में एक बात और दी गई है कि उनका शेषफल क्रम से पाँच और आठ प्राप्त होता है। तो हमने क्या किया कि सत्तर माइनस पाँच कर दिया और एक सौ पच्चीस माइनस आठ कर दिया। और अब हम क्या करेंगे, सत्तर माइनस पाँच व एक सौ पच्चीस माइनस आठ का एच एफ निकाल लेंगे। तो सत्तर माइनस पाँच यानी पैंसठ, एक सौ पच्चीस माइनस आठ यानी एक सौ सत्रह। तो अब क्या करेंगे, पैंसठ व एक सौ सत्रह का एच एफ निकाल लेंगे। एच एफ के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले पैंसठ का इस प्रकार अभाज्य गुणनखंड कर लेंगे और एक सौ सत्रह का इस प्रकार अभाज्य गुणनखंड कर लेंगे। उसके बाद पैंसठ का अभाज्य गुणनखंड आया पाँच इंटू तेरह, एक सौ सत्रह का अभाज्य गुणनखंड आया तीन इंटू तीन इंटू एक सौ तेरह। तो एच एफ निकालना है, इसके लिए कॉमन देखना होगा। तो दोनों के अंदर कॉमन है तेरह, तो एच एफ आ गया हमारे पास तेरह। तो इस प्रकार हमारा जो ऑप्शन नंबर एक है वो एकदम सही हो गया। तो ये था दोस्तों हमारा सवाल नंबर चार। अब आता है दोस्तों हमारा सवाल नंबर पाँच, और पाँच नंबर सवाल कहता है कि समीकरण दो एक्स प्लस ए वाई बराबर एक तथा समीकरण तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर सात का कोई भी हल नहीं है यदि ए का मान। तो दोस्तों हमें यहाँ पर इन दोनों समीकरणों से ए का मान निकालना है और यदि इन दोनों समीकरणों का कोई भी हल नहीं है तो दोस्तों हम जानते हैं कि जब समीकरण का कोई भी हल नहीं होता है तब हमारा ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर नहीं होता है सी वन बटा सी टू। ये दोस्तों हमारा ये होता है जब कोई भी हल नहीं होता है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर कोई भी हल नहीं है, इसका जो यहाँ पर जो पैटर्न है वो हमने यहाँ पर लगा दिया कि जब किसी भी समीकरणों का कोई भी हल नहीं होता है तब हमारा ए वन बट्टा ए टू बराबर बी वन बट्टा बी टू बराबर नहीं होता है सी वन बट्टा सी टू। और दोस्तों इन दोनों समीकरणों से जब हम तुलना करेंगे तो यहाँ पर ये x का गुणांक है ये हमारा ए वन, वाई का गुणांक है ये हमारा ए टू, और ये एक इधर प्लस का है इस तरफ माइनस का एक हो जाएगा तो ये हो जाएगा हमारा सी वन। तो A one A two sorry A one B one और सी वन, इस समीकरण के मान आ गए A one B one C one. और यहाँ पर ये हमारा ए टू वाई का गुणांक है माइनस पाँच, ये बी टू और ये सात इधर प्लस का है इस तरफ आएगा माइनस का सात, तो ये हो जाएगा हमारा सी टू। तो इस प्रकार ए वन बी वन और ये सी वन, इस तरफ ये ए टू बी टू और सी टू। तो यहाँ पर ए वन का मान दो, बी वन का मान ए, सी वन का मान माइनस एक, ए टू का मान तीन, बी टू का मान माइनस पाँच, सी टू का मान माइनस सात। तो यहाँ पर ये जो मान है ये इस समीकरण के अंदर रख देंगे। ए वन बट्टा ए टू यानी दो बट्टा तीन बराबर बी वन बट्टा बी टू, यानी बी वन का मान है ए बट्टा बी टू का मान है माइनस का पाँच और बराबर नहीं है सी वन बट्टा सी टू, तो ये लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो आइए हमसे क्या करेंगे कि ये जो माइनस का पाँच है इस तरफ भाग के अंदर है, ये माइनस का पाँच भाग के अंदर है तो इस तरफ दो बटा तीन के गुणा में आ जाएगा। तो यहाँ से ए बराबर दो बटा तीन गुणा माइनस पाँच, तो ये होगा माइनस का दस बट्टा तीन। तो यहाँ पर जो हमारा तीन नंबर ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा सवाल नंबर पाँच के अंदर। तो दोस्तों इस प्रकार ये होगा हमारा सवाल नंबर पाँच। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा नेक्स्ट सवाल नंबर छः। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो अब आता है दोस्तों हमारा सवाल नंबर छः। और छः नंबर सवाल कहता है कि द्विघात समीकरण दो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन बराबर जीरो के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। अब दोस्तों हमारे पास एक द्विघात समीकरण है और इस समीकरण के आधार पर हमें इन कथनों पर विचार करना है। पहला कथन कहता है कि दिए गए समीकरण का विविक्तर शून्य से कम है। दो नंबर है समीकरण के कोई मूल वास्तविक नहीं है। तीन नंबर है समीकरण का विविक्तर शून्य है। डी है हमारा कि समीकरण के मूल वास्तविक है। इसके बाद हमें यहाँ पर पूछा गया है कि निम्न में से सही उत्तर का चयन करो। ए और बी सही है, दो नंबर ऑप्शन है कि ए और डी सही है, और तीन नंबर ऑप्शन है कि सी और डी सही है और केवल ए सही है। अब दोस्तों हमें इनमें पता करना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो सबसे पहले तो हम एक नंबर ऑप्शन की जांच करते हैं। एक नंबर ऑप्शन है कि दिए गए समीकरण का विविक्तर शून्य से कम है। अब दोस्तों सबसे पहले तो इस ऑप्शन की हम जांच करते हैं। पहले ऑप्शन के अंदर दोस्तों हमें पूछा गया है कि दिए गए समीकरण का विविक्तर शून्य है। अब दोस्तों हम जानते हैं कि विविक्तर क्या होता है। विविक्तर जिसे हम डी से प्रेजेंट करते हैं, विविक्तर होता है हमारा B square minus four A C, B square minus four A C. और जब हमारे पास जो द्विघात समीकरण दी गई है, जो सवाल नंबर छः के अंदर जो द्विघात समीकरण दी गई है उससे जब हम तुलना करेंगे तो वहाँ पर ए का मान प्राप्त होता है दो, बी का मान प्राप्त होता है माइनस चार, सी का मान प्राप्त होता है तीन। क्योंकि हमारी द्विघात समीकरण होती है A x square plus B x plus C बराबर जीरो के रूप की। और जब इस द्विघात समीकरण का हम जो हमारी छह नंबर समीकरण के सवाल के अंदर जो समीकरण दी गई है उससे जब तुलना करते हैं दोस्तों, तब हमारा ए का मान प्राप्त होता है दो, बी का मान माइनस चार, सी का मान तीन प्राप्त होता है। अब दोस्तों ये जो मान है ये इस विविक्तर के अंदर रख देते हैं। तो विविक्तर के अंदर रखेंगे तो बी स्क्वायर यानी माइनस का चार का स्क्वायर, और हम जानते हैं कि माइनस का स्क्वायर होता है हमारा प्लस हो जाता है, माइनस इंटू माइनस प्लस, तो माइनस का चार इंटू माइनस का चार तो ये होगा हमारा प्लस का सोलह। उसके बाद माइनस का फोर इंटू ए इंटू सी, तो माइनस का फोर इंटू ए, ए का मान है दो, तो चार इंटू दो यानी आठ, आठ इंटू सी का मान है तीन, तो आठ तीन चौबीस, तो ये होगा सोलह माइनस चौबीस, सोलह में से चौबीस घटाते हैं तो ये बच गया माइनस का आठ, जो कि छोटा है जीरो से। तो इसलिए दोस्तों हम कह सकते हैं कि ए नंबर ऑप्शन एकदम सही है, क्योंकि ए नंबर ऑप्शन के अंदर हमें दिया गया है कि दिए गए समीकरण के अंदर विविक्तर का मान शून्य से कम है, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इसका मान शून्य से कम है, यानी ए नंबर ऑप्शन एकदम सही है।
तो यहाँ पर हमारा ए नंबर ऑप्शन एकदम सही है, दिए गए समीकरण का विविक्तर शून्य से कम है। अब जांच करते हैं बी नंबर ऑप्शन की। बी नंबर ऑप्शन है कि समीकरण के कोई मूल वास्तविक नहीं है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि किसी भी द्विघात समीकरण के मूल ज्ञात करने के लिए सूत्र क्या होता है, तो सूत्र होता है x बराबर minus b plus minus root के अंदर b square minus four a c बटा टू ए। और दोस्तों हम जानते हैं कि b square minus four a c ये क्या होता है, ये होता है हमारा विविक्तर, विविक्तर। और यहाँ पर जो विविक्तर का मान है दोस्तों ये माइनस आठ है, यानी जीरो से कम है, यानी माइनस के अंदर है। और हम जानते हैं कि जब रूट है और इस रूट के अंदर b square minus four a c का मान है हमारे पास माइनस आठ, और हम जानते हैं कि जब रूट के अंदर माइनस आ जाता है तब यह संख्या हमारी एक काल्पनिक संख्या मानी जाती है, ये हमारी काल्पनिक संख्या कहलाती है। तो इसलिए हमारा जो बी ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा। तो बी नंबर ऑप्शन कहता है कि समीकरण के कोई मूल वास्तविक नहीं है, यानी समीकरण के सभी मूल काल्पनिक है। तो हम कह सकते हैं कि बी नंबर ऑप्शन एकदम सही है, क्योंकि हमने जांच कर ली कि रूट के अंदर माइनस आठ है और रूट के अंदर जब माइनस आठ आ जाता है या माइनस की कोई संख्या आ जाती है तो उसका जो मूल है वो, उसका मान है वो एक काल्पनिक संख्या होती है, यानी वास्तविक संख्या नहीं होती। तो दोस्तों इस प्रकार इसके अंदर ए नंबर व बी नंबर ऑप्शन दोनों सही है। तो हम कह सकते हैं कि एक नंबर ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा कि ए और बी दोनों सही है। तो दोस्तों इस प्रकार ये हो गया हमारा सवाल नंबर छः। आता है दोस्तों हमारा सवाल नंबर सात, और सात नंबर सवाल कहता है कि ए ओ बी सी एक आयत है। हमारे पास दोस्तों ए ओ बी सी एक आयत है जिसके तीन शीर्ष ए ओ और बी इस प्रकार है। ए हमारा जीरो तीन, बी हमारा जीरो तीन और सी हमारा पाँच जीरो। इसके विकर्ण की लंबाई ज्ञात करो। अब दोस्तों हमारे पास एक आयत है ए ओ बी सी जिसके अंदर ए है हमारा जीरो तीन, बी है हमारा सॉरी ओ है हमारा जीरो तीन और बी है हमारा पाँच जीरो। अब इसके जो विकर्ण है, ये जो विकर्ण है इसकी लंबाई हमें ज्ञात करनी है। तो दोस्तों हमें विकर्ण यानी ए बी की लंबाई ज्ञात करनी है और ए हमारा जीरो तीन, बी हमारा पाँच जीरो। तो दोस्तों हम जानते हैं कि जब दो बिंदु दिए गए होते हैं तब उनके बीच की दूरी की लंबाई सॉरी उनके बीच की दूरी क्या होती है, उनके बीच की दूरी का सूत्र होता है कि x one minus x two का whole square plus y one y one minus y two का होल स्क्वायर और ऊपर रूट। और दोस्तों हम यहाँ पर क्या करेंगे कि जो ए है इस बिंदु को हम मान लेते हैं एक्स वन वाई वन और बी को मान लेते हैं एक्स टू वाई टू। तो यहाँ पर x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, इसके अंदर x one x two y one y two का मान पुट कर देंगे। तो यहाँ पर एक्स का एक्स वन का मान है जीरो और एक्स टू का मान है पाँच, तो ये होगा हमारा जीरो माइनस पाँच का होल स्क्वायर यानी जीरो माइनस पाँच यानी माइनस पाँच और माइनस पाँच का होल स्क्वायर करेंगे तो ये होगा हमारा प्लस का पच्चीस, क्योंकि माइनस का होल स्क्वायर करेंगे तो माइनस इंटू माइनस प्लस में चेंज हो जाता है। तो ये होगा हमारा पच्चीस प्लस में y one minus y two, तो वाई वन का मान है तीन, वाई टू का मान है जीरो, तो तीन माइनस जीरो यानी तीन, तीन का होल स्क्वायर यानी नौ। तो ये होगा हमारा रूट के अंदर पच्चीस प्लस नौ, पच्चीस प्लस नौ, तो ये होगा रूट के अंदर चौंतीस। तो इस प्रकार जब विकर्ण की लंबाई है वो आ गई हमारे पास रूट चौंतीस, तो हमारा तीन नंबर ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। तो ये होगा हमारा सवाल नंबर सात। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए अब आता है दोस्तों हमारा नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर आठ। और आठ नंबर सवाल कहता है कि यदि समीकरण x square plus k x minus पाँच बट्टा चार बराबर जीरो का एक मूल, यानी ये हमारा मूल का मतलब होता है x का मान, इस समीकरण के अंदर यदि x का एक मान एक बट्टा दो है तो k का मान ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों हमारे पास ये समीकरण है, ये समीकरण है और इसके अंदर हमें एक मूल दिया गया है, यानी एक x का मान दिया गया है। ये हमारी एक द्विघात समीकरण है। तो हम जानते हैं कि समीकरण के अंदर जितनी अधिक घात होती है उसके उतने ही मान प्राप्त होते हैं। यहाँ पर x की घात दो है तो यहाँ पर x के मान भी दो प्राप्त होंगे, जिनमें एक मान तो हमें दिया गया है और हमें दूसरा मान ज्ञात करना है। सॉरी, हमें यहाँ पर एक x का मान दिया गया है और इस मान की सहायता से हमें ये जो k है इसका मान ज्ञात करना है। तो दोस्तों हम क्या करेंगे कि ये जो मान है, ये जो मूल है, इस मूल का मतलब है कि ये x का मान है। ये मान क्या करेंगे दोस्तों, इस समीकरण के अंदर रख देंगे। तो x की जगह हम एक बट्टा दो रख देंगे इस समीकरण के अंदर। तो ये हमारा एक बट्टा दो का whole square plus k into x है, तो x की जगह एक बट्टा दो माइनस पाँच बट्टा चार बराबर जीरो। तो जब इस समीकरण को इस प्रकार हल करेंगे तो दोस्तों k का मान आ जाएगा हमारे पास दो, k का मान आ गया हमारे पास दो। तो इस प्रकार जो हमारा आठ नंबर सवाल के अंदर एक नंबर ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा। अब आता है दोस्तों हमारा सवाल नंबर नौ, और नौ नंबर सवाल है कि दो त्रिभुज समरूप होते हैं यदि उनके इनके संगत कोण बराबर हों, यदि इनकी संगत भुजाएं एक ही अनुपात में हो, या या फिर ये दोनों हो, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हम जानते हैं कि जब दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो उनके संगत कोण भी बराबर होने चाहिए और उनकी संगत भुजाएं समान अनुपात में भी होनी चाहिए। तो यहाँ पर ये जो हमारा तीन नंबर ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा, उपयुक्त दोनों यानी एक नंबर और दो नंबर दोनों ऑप्शन होने चाहिए। इसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट सवाल नंबर दस कि यदि एक समकोण त्रिभुज, समकोण का मतलब होता है नब्बे डिग्री, एक समकोण त्रिभुज त्रिभुज एबीसी में कोण सी हमारा नब्बे डिग्री है और ए सी भुजा तीन सेमी है और बी सी भुजा चार सेमी है, तो बिंदु सी से जाने वाली माध्यिका की माप है। दोस्तों हमारे पास एक त्रिभुज है ए बी और सी, और यहाँ पर सी कोण दिया गया है नब्बे डिग्री, ए सी का माप दिया गया, सॉरी ए सी का माप दिया गया है तीन सेमी और बी सी का माप दिया गया है, बी सी का माप दिया गया है चार सेमी। ये हमारा एक त्रिभुज है, इस प्रकार दिया गया है। अब इसके अंदर में पूछा गया है कि बिंदु सी से जाने वाली माध्यिका की माप है, सी से एक माध्यिका जाती है, तो दोस्तों इसकी हमें माप पूछी गई है।
तो दोस्तों इस सवाल के अंदर ये जो माध्यिका है इसकी लंबाई नहीं आएगी, हमें यहाँ पर ये जो माध्यिका है इसे जाने वाली ये जो माप है ये हमें दोस्तों इसके अंदर बतानी है। इस सवाल के अंदर हमें ये बतानी है, इसकी माप बतानी है। तो दोस्तों ये हमारी माध्यिका है, बीच में जाती है, और हम जानते हैं कि ये जो माध्यिका है ये इन इन दोनों को बराबर भागों में बांटती है, इन दोनों को बराबर भागों में बांटती है। तो यहाँ पर ये जो हमारा ए सी बी ये जो त्रिभुज है ये समकोण त्रिभुज है जिसके अंदर सी कोण नब्बे डिग्री है। तो ये जो पूरी है ये होगी हमारी कर्ण, ये इसके अंदर आधार, ये इसके अंदर लंब। तो हम जानते हैं कि पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। तो इस प्रकार इस पाइथागोरस प्रमेय की सहायता से हम इस ए बी का मान निकालेंगे। तो दोस्तों जब हम ए बी का मान निकालेंगे तो वो आएगा हमारे पास पाँच, और इस पाँच का आधा कर देंगे तो दोस्तों ये हमारे पास एक, एक की माप आ जाएगी दो दशमलव पाँच। तो दोस्तों इस सवाल के अंदर आपको यही पूछा गया है। इसके बाद आता है नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर ग्यारह। ग्यारह नंबर सवाल कहता है कि एक समचतुर्भुज, समचतुर्भुज का मतलब होता है कि जिसकी सभी भुजाएं समान हो, के विकर्णों की लंबाइयाँ सोलह सेमी और बारह सेमी है, तब इस समचतुर्भुज की भुजा की लंबाई है। तो दोस्तों इसके अंदर हमारे पास एक समचतुर्भुज दिया गया है जिसके अंदर एक विकर्ण की लंबाई बारह सेमी है, एक विकर्ण की लंबाई सोलह सेमी है। अब हमें इसके अंदर इसकी जो भुजा है उसकी लंबाई पूछी गई है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि समचतुर्भुज के अंदर दोनों विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, यानी ये जो विकर्ण है ये इस विकर्ण को दो बराबर भागों में बांटता है और ये विकर्ण इस विकर्ण को दो बराबर भागों में बांटता है। तो दोस्तों ये जो विकर्ण है, ये जो विकर्ण है ये इसको दो बराबर भागों में बांटेगा, यानी ये टोटल सोलह सेमी है, तो इससे इस तरफ सोलह सेमी बच गया, इससे इस तरफ सॉरी इससे इस तरफ आठ सेमी बच गया, इससे इस तरफ आठ सेमी बच गया, तो ये होगा हमारा आठ सेमी। और जब इसका आधा करेंगे तो ये होगा हमारा छः सेमी, क्योंकि ये विकर्ण इसको दो बराबर भागों में बांट देता है, तो छः सेमी इधर बच गया, छः सेमी इधर बच गया। तो इस प्रकार दोस्तों ये हो गया छः सेमी और ये हो गया आठ सेमी। और यहाँ पर ये दोनों ये दोनों विकर्ण है ये समकोण पर मिलते हैं, यानी नब्बे डिग्री का कोण बनाते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों ये हमारे पास छः सेमी, ये आठ सेमी, ये एक समकोण बन गया और ये कर्ण बन गया, ये आधार, ये लंब। और हम जानते हैं कि दोस्तों पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है, पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण स्क्वायर यानी ओपी स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर, यानी छः का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर। तो ये आ गया दोस्तों हमारा ओपी बराबर छत्तीस प्लस चौंसठ, यानी रूट के अंदर सौ, यानी ओपी का मान दस सेमी। इस प्रकार हमारा जो दो नंबर ऑप्शन है वो हमारा सही हो जाएगा। तो दोस्तों इसका ये होगा हमारा सवाल नंबर ग्यारह। और दोस्तों आपसे एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।
अब आता है दोस्तों हमारा सवाल नंबर बारह, और बारह नंबर सवाल है कि दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं चार अनुपात नौ के अनुपात में है, इन त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात होगा। तो दोस्तों हमारे पास दो भुजाएं हैं, इनका अनुपात है चार बट्टा नौ। अनुपात का मतलब होता है भाग में है, चार बट्टा नौ, तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा है। तो दोस्तों हमें यहाँ पर ये याद रखना होगा कि अगर किन्हीं भी त्रिभुजों की अगर भुजाओं का अनुपात चार बट्टा नौ दिया गया है तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा जाए तो क्षेत्रफलों के अनुपात में क्या करेंगे कि उन दोनों का स्क्वायर कर देना है, यानी वर्ग कर देना है। तो सेम उसी प्रकार यहाँ पर करेंगे कि चार बट्टा नौ का स्क्वायर कर देंगे तो चार का स्क्वायर सोलह, आठ नौ का स्क्वायर इक्यासी, तो सोलह बट्टा इक्यासी, तो ये होगा हमारा सोलह बट्टा इक्यासी। तो इस प्रकार जो हमारा चार नंबर ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा। इस, इसके बाद आता है नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर तेरह कि यदि चार टेन थीटा बराबर तीन है तो चार sine theta minus cos theta बट्टे चार sine theta plus cos theta का मान बताओ। तो दोस्तों हमारे पास ये है चार sine theta minus cos theta बट्टे चार sine theta plus cos theta. तो इसके अंदर दोस्तों हमें सिर्फ एक ही बात याद रखनी है कि ऊपर व नीचे इन दोनों संख्याओं के अंदर में कोस थीटा का भाग देना दे देना है, यानी ऊपर वाली संख्याओं को कहते हैं अंश और नीचे संख्या लिखी जाती है उसे बोलते हैं हर। तो हमें क्या करना है कि अंश व हर दोनों में कोस थीटा का भाग लगा देना है। तो सबसे पहले तो इसके अंदर कोस थीटा का भाग लगाएंगे तो चार साइन थीटा बटे cos theta minus cos theta बटे कोस थीटा। उसके बाद अब नीचे वाली संख्याओं में कोस थीटा का भाग लगाएंगे तो चार साइन थीटा बटे cos theta plus cos theta बटे कोस थीटा। तो यहाँ से दोस्तों साइन थीटा बटे कोस थीटा को क्या बोलते हैं, टेन थीटा। तो यहाँ पर ये बन गया हमारा चार tan theta minus cos theta बटे कोस थीटा यानी एक बट्टे साइन थीटा बटे कोस थीटा को बोलते हैं टेन थीटा। तो ये बन गया चार tan theta plus cos theta बटे कोस थीटा यानी एक। और यहाँ पर हमें चार टेन थीटा का मान दिया गया है, कितना दिया गया है, तीन दिया गया है। तो चार टेन थीटा की जगह पुट कर देंगे तीन, तो ये हो गया तीन माइनस एक बट्टा तीन प्लस एक यानी दो बट्टा चार यानी एक बट्टा दो। तो इस प्रकार जो हमारा तीन नंबर ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा सवाल नंबर तेरह। इसके बाद आता है नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर चौदह। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए अब आता है हमारा सवाल नंबर चौदह। चौदह नंबर सवाल है कि साइन पचहत्तर डिग्री बट्टा कोस पंद्रह डिग्री का मान होगा। तो दोस्तों ये हमारा साइन पचहत्तर डिग्री बट्टा कोस पंद्रह डिग्री। तो दोस्तों साइन पचहत्तर डिग्री को लिख सकते हैं कोस नब्बे माइनस पचहत्तर डिग्री बट्टा कोस पंद्रह का कोस पंद्रह, या फिर इसे लिख सकते हैं इस साइन पचहत्तर का तो साइन पचहत्तर रह गया, कोस पंद्रह को लिख सकते हैं साइन नब्बे माइनस पंद्रह। वो कैसे, उसका रीज़न भी मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों हम एक फॉर्मूला जानते हैं कि साइन नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है कोस थीटा और कोस नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा। यानी साइन थीटा को हम कोस नब्बे माइनस थीटा लिख सकते हैं, कोस थीटा को साइन नब्बे माइनस थीटा लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा साइन पचहत्तर डिग्री, तो ये बन गया हमारा साइन थीटा।
थीटा का मान है यहाँ पर पचहत्तर डिग्री, और साइन थीटा को लिख सकते हैं कोस नब्बे माइनस थीटा, थीटा का मान है पचहत्तर डिग्री, या फिर साइन पचहत्तर को तो ऐसा का ऐसा रहने देंगे, कोस पंद्रह को चेंज कर देंगे। तो हम जानते हैं कि कोस थीटा को लिख सकते हैं साइन नब्बे माइनस थीटा, थीटा का मान है पंद्रह डिग्री। तो दोस्तों इस प्रकार इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं और इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं, ले, लेकिन हमें दो मान सेम रखने हैं, यानी या तो कोस में चेंज करना है या फिर साइन में चेंज करना है। हमें एक ही त्रिकोणमिति के अंदर रखना है, चाहे कोस के अंदर रख लो चाहे साइन के अंदर रख लो। तो आप इन दोनों में से जो मर्जी लगे, जो अच्छा लगे उसके अंदर इसको रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इनको कोस के अंदर रख लिया, तो कोस नब्बे माइनस पचहत्तर, तो ये बन गया हमारे पास कोस पंद्रह डिग्री बट्टा कोस पंद्रह डिग्री, तो कोस पंद्रह डिग्री बट्टा कोस पंद्रह डिग्री, तो ये बच गया दोस्तों हमारे पास एक। या फिर साइन में रखना चाहते हैं तो साइन पचहत्तर डिग्री बटा साइन पचहत्तर डिग्री, इसका मान भी एक, तो इन तो इसका मान आ गया हमारे पास एक, तो हमारा दो नंबर ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। अब आता है दोस्तों हमारा नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर पंद्रह। और दोस्तों पंद्रह नंबर सवाल कहता है कि यदि एक वृत्त का परिमाप वर्ग के परिमाप के बराबर है, तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें इसका अंदर दिया गया है कि वृत्त का परिमाप वर्ग के परिमाप के बराबर होता है। और दोस्तों हम जानते हैं कि वृत्त का परिमाप होता है टू पाई आर और वर्ग का परिमाप होता है चार इंटू भुजा। तो यहाँ पर भुजा को मान लिया मैंने ए, और हमें इन दोनों का मान बराबर दिया गया है, यानी वृत्त का परिमाप वर्ग के परिमाप के बराबर है। तो मैंने यहाँ पर क्या कर दिया कि वृत्त का परिमाप टू पाई आर बराबर कर दिया वर्ग के परिमाप यानी चार ए के। अब यहाँ से हम आर का मान ज्ञात कर लेंगे, तो आर बराबर होगा हमारा चार ए, यहाँ पर टू पाई इसके गुणा में है तो चार ए के भाग में चला जाएगा, तो यहाँ से दो से इस चार को काट देंगे तो ये बच गया हमारा दो ए बट्टा पाई, तो आर का मान आएगा हमारे पास दो ए बट्टा पाई। इसके बाद हमें पूछा क्या गया है कि इनके क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए, यानी वृत्त के क्षेत्रफल और वर्ग के क्षेत्रफल का अनुपात पूछा गया है। तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर यानी ए स्क्वायर, ए का मान है भुजा, तो पाई आर स्क्वायर बट्टा ए स्क्वायर इसका मान हमें पूछा गया है। तो दोस्तों पाई का तो पाई लिख दिया, आर स्क्वायर हमने यहाँ से आर का मान ज्ञात कर लिया था, आर का मान है टू ए बट्टा पाई, तो आर का मान पुट कर दिया टू ए बट्टा पाई का होल स्क्वायर बट्टा बट्टा में हमारा ए स्क्वायर। तो यहाँ से पाई का पाई, दो का स्क्वायर करेंगे चार, एक का स्क्वायर ए स्क्वायर, पाई का स्क्वायर होगा हमारा पाई स्क्वायर और ये हमारा ए स्क्वायर। तो यहाँ से यहाँ से क्या है दोस्तों, यहाँ से इस ए स्क्वायर से, तो दोस्तों यहाँ पर इस ए स्क्वायर से ये ए स्क्वायर कट गया और इस पाई से इस पाई से ये जो पाई वाला स्क्वायर है ये कट गया, तो ये बच गया हमारे पास चार बट्टा पाई। अब दोस्तों चार बट्टा पाई, हम जानते हैं कि पाई का मान होता है बाईस बट्टा सात, तो यहाँ पर ये बाईस बट्टा सात है, तो ये सात भाग में ये ऊपर गुणा में चला जाएगा, सात के भाग में बच गया बाईस, तो चार इंटू सात बट्टा बाईस, तो चार के अंदर दो का भाग दे देंगे तो ये बच गया दो, बाईस के अंदर दो का भाग देंगे तो ये बच गया ग्यारह, तो दो इंटू सात यानी चौदह और बट्टे में ग्यारह, तो ये बच गया हमारे पास चौदह बट्टे ग्यारह, यानी इसको लिख सकते हैं चौदह अनुपात ग्यारह। तो दोस्तों इस प्रकार यहाँ पर जो हमारा दो नंबर ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये हो गया हमारा सवाल नंबर पंद्रह। अब आता है दोस्तों हमारा नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर सोलह। सोलह नंबर सवाल कहता है कि दो गोलों के आयतनों का अनुपात सोलह अनुपात सत्ताईस है। तो दोस्तों हमारे पास दो गोले हैं और इनके आयतनों का अनुपात सोलह अनुपात सत्ताईस दिया गया है। और हम जानते हैं कि दोस्तों गोले के अनुपात का सूत्र होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब। तो दोस्तों मैंने पहले पहले गोले की जो त्रिज्या मान ली आर वन, दूसरे गोले की त्रिज्या मान ली आर टू। तो पहले गोले का आयतन होगा चार बटा तीन पाई आर वन का क्यूब, दूसरे गोले का आयतन होगा चार बटा तीन पाई आर टू का क्यूब, और इन दोनों का अनुपात दिया गया है हमें सोलह बट्टा सत्ताईस। तो दोस्तों यहाँ से चार बटा तीन से चार बटा तीन कट गया, पाई से पाई कट गया, ये बच गया आर वन का क्यूब बटा are to का क्यूब बराबर चौंसठ बटा सत्ताईस। चौंसठ को लिख सकते हैं चार का क्यूब, सत्ताईस को लिख सकते हैं तीन का क्यूब। तो यहाँ से आर वन बटा are to बराबर आ गया चार बट्टा तीन। अब हमें आगे पूछा गया प्रश्न में कि इनके पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है चार पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर पहले गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र हो गया चार पाई आर वन का स्क्वायर, दूसरे का सूत्र हो गया चार पाई are to का स्क्वायर, और दोनों का अनुपात पूछा गया है। तो यहाँ से चार पाई से चार पाई कट गया, ये बच गया आर वन का स्क्वायर बटा are to का स्क्वायर। तो आर वन का मान है हमारे पास चार, are to का मान है तीन, तो चार का स्क्वायर बटा तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, तो ये आ गया सोलह अनुपात नौ। तो दोस्तों इस प्रकार सोलहवें प्रश्न के अंदर चार नंबर ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। इसके बाद आता है दोस्तों हमारा नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर तेरह, सॉरी सवाल नंबर सत्रह। अब आता है दोस्तों हमारा सवाल नंबर सत्रह। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो दोस्तों सत्रह नंबर प्रश्न कहता है कि एक से दस तक की धनात्मक विषम संख्याओं का समांतर माध्य होगा। तो दोस्तों एक से दस तक विषम धनात्मक विषम संख्याएं कौन सी है? तो दोस्तों हम जानते हैं कि विषम संख्या वो होती है जिसके अंदर दो का भाग पूरा पूरा नहीं जाता है। तो दोस्तों एक से दस तक विषम संख्याएं पहली है एक, उसके बाद तीन, उसके बाद पाँच, उसके बाद सात, उसके बाद नौ, और इनका हमें समांतर माध्य ज्ञात करना है। तो दोस्तों हम जानते हैं कि समांतर माध्य का सूत्र होता है राशियों का योग बट्टे राशियों की संख्या। तो यहाँ पर इन सभी का योग करेंगे तो एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ बट्टे इनकी संख्या, तो इनकी संख्या है पाँच। तो इन सभी का योग करेंगे तो ये आता है हमारे पास पच्चीस, पच्चीस बट्टा पाँच यानी पाँच। तो दोस्तों इस प्रकार सत्रह नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा हमारा चार नंबर ऑप्शन, यानी इसका आंसर हो जाएगा पाँच। तो ये था हमारा प्रश्न नंबर सत्रह।
के बाद आता है दोस्तों हमारा प्रश्न नंबर अठारह। अठारह नंबर प्रश्न कहता है कि माध्यिका को आलेखीय विधि द्वारा निम्न में से किस से प्राप्त किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर एक, तोरण। इसके बाद आता है नेक्स्ट प्रश्न, उन्नीस नंबर प्रश्न कि यदि कुछ प्रेक्षणों का माध्य सत्ताईस तथा बहुलक पैंतालीस है तब माध्यिका होगी। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा हमारे पास तैंतीस। इसके बाद आता है बीसवां प्रश्न कि वर्गीकृत आंकड़ों की से अधिक प्रकार और से कम प्रकार की संचय वार्ता वक्रों के प्रतिच्छेद बिंदु के भुज से आंकड़ों का प्राप्त होना है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा माध्यक, यानी ऑप्शन नंबर दो। तो तो दोस्तों इस प्रकार ये था हमारा इस पेपर का खंड नंबर ए, और ए खंड के अंदर टोटल बीस प्रश्न है। बीस प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है और सभी प्रश्न बहुविकल्पीय यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो दोस्तों इस प्रकार ये होगा हमारा इस पेपर का खंड नंबर ए हल। और दोस्तों इसका खंड नंबर ब है वो मैं अगले पार्ट में हल कराऊंगा। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।